तो हमने यहां हर नंबर को दो दो बार repeat कर दिया हुआ है और repeat करने के बाद हम मुझे यहां पे एक blank row इस तरह से insert करना है तो कैसे करें तो इसके लिए हमने नीचे जीसे हम पर 32 नंबर है तोटल यहां पर हम 32 नंबर को मैं लिखेंगे लेकिन यह नमबर सिफ वन टाइम होगा ट्वाइस नहीं होगा पिछली करके दिखाते हैं, हमने select किया और हम चले गाए Ara तो स्वाइन फिल्टर के custom शॉट में और यहाँ हमने serial number को select करके आप यहाँ पर देखिए एक एक number यहां आपके सामने हर एक दूप के बाद एक blank row इन सर्ट हो गया